तो कैसे हैं सब इंजीनियर भाई मेरे? तो आज आपके लिए एक नया चैनल क्रिएट किया है civil engineer Sharma ji. Welcome हमारे चैनल पे। और ये चैनल डिज़ाइन इसलिए किया है कि जो फ्रेशर Civil Engineers हैं, जो स्टूडेंट्स हैं, जो अपनी प्रिपरेशन करेंगे इंटरव्यूज़ के लिए, जहाँ जॉब के लिंक चाहिए, तो ये बेसिकली चैनल उस लिए बनाया हमने और काफ़ी हेल्पफुल चैनल होने वाला है आपके लिए। डेली इंटरव्यूज़ वीडियोस आएंगी, Interview Question रहेंगे जो आपको इंटरव्यूज़ में पूछे जाएंगे, काफ़ी हेल्प होंगी उनसे। और आपको इसमें से जॉब लिंक्स भी मैं प्रोवाइड करूंगा कि जो भी नई जॉब आएगी वो आपको सबसे पहले मिलेगी। तो स्टार्ट करते हैं आज का Interview Question. तो सबसे पहले जो Interview Question है जो L&T में, Larsen & Turbo में बोले गए हैं, वो है एक्सप्लेन what is flashing. मतलब एक Question पूछा गया था कि फ्लैशिंग क्या होता है। देखो इसको एक्सप्लेन करता हूँ मैं। फ्लैशिंग एक ऐसी चीज़ है, मतलब कोई भी जॉइंट आपकी घर का या वॉल है या रूफ है, पैरापिट वॉल है, तो उसमें क्या होता है, जॉइंट्स होता है, तो पानी पेनिट्रेशन की जगह बन जाती है। जहाँ बनाई गई होती है, कुछ एलिवेशन दी होती है, तो एक डर रहता है कि इसमें पानी पेनिट्रेट ना कर जाए। तो उसी को छुपाने के लिए, उसी को ऊपर मतलब उसके कवरिंग करने के लिए हम एक प्रोवाइड करते हैं, उससे हम बोलते हैं फ्लैशिंग। एक अगर प्लिंथ प्रोटेक्शन आपने सुना ही होगा जो बिल्डिंग के चारों तरफ प्रोवाइड करते हैं, तो एक, एक उसको भी आप फ्लैशिंग के दौर पे ले सकते हो। लेकिन फ्लैशिंग मेनली आपको आंसर क्या करना है कि जो भी मतलब हम एक्सटेंड करते हैं कोई भी कंस्ट्रक्शन किसी चीज़ को बचाने के लिए, अंदर पानी पेनिट्रेट ना करे, तो उस चीज़ को हम फ्लैशिंग बोलते हैं। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट Question जो पूछा गया था वो था what is bursting reinforcements, reinforcement. मतलब जो बस्टिंग सरिया हम प्रोवाइड करते हैं, देखो तीन चार जगह प्रोवाइड किया जाता है। पाइल होती है जो जब पाइल ही कहते हैं उसकी पाइल कैप में प्रोवाइड किया जाता है। मेनली जो आज मैं आपको बताऊंगा बस्टिंग रेनफोर्समेंट, मेनली हम ऐसे तो काफ़ी चीज़ों में प्रोवाइड करते हैं, लेकिन आज मैं बताऊंगा कि प्री स्ट्रेसिंग जो हम प्री स्ट्रेसिंग ऑपरेशन करते हैं, मतलब जो हमारी स्लैब हो गई जिसमें प्री टेंशनिंग करते हैं, उसमें हमें ये रिइंफोर्समेंट का काम आता है। अगर ऐसे तो देखा जाए तो टेक्निकल बहुत है, लेकिन हम क्या करते हैं बस्टिंग रिइंफोर्समेंट क्यों प्रोवाइड करते हैं कि जो एकदम स्ट्रेस प्रोड्यूस होते हैं उसमें क्या होता है, क्रैक्स आने के चांसेस होते हैं। जहाँ कैप लगी होती है, आप एक आप इमेज देख रहे हो जिसमें आपको दिख रही है, तीन टाइप की रहती है हमारी, स्पेलिंग, इक्विलिब्रियम और बस्टिंग। तो आपको आंसर क्या करना है, बस्टिंग रेनफोर्समेंट हम तभी प्रोवाइड करते हैं कि जहाँ पाइल की कैप होती है, जहाँ से प्रोसेस सब खींच, मतलब वो जो टेंडन्स होती हैं उनको खींचा जाता है तो एक स्ट्रेस प्रोड्यूस होता है, तो उसको रेजिस्ट करने के लिए हम क्या करते हैं, जो बस्टिंग रेनफोर्समेंट है वो प्रोवाइड करते हैं। नेक्स्ट जो Question है वो है कि what are the major problems in using pumping for concrete works. मतलब एक प्रैक्टिकल Question है जो प्रैक्टिकल फील्ड पे आपको काफ़ी काम आएगा, और ये आपको as a civil engineer, site engineer पता होना चाहिए कि जो हम पंपिंग करते हैं, मतलब कंक्रीट को पंप करते हैं टीएम के थ्रू, टीएम से जो माल लेके, तो उसमें क्या दिक्कत आती है, क्या मतलब आपको ध्यान रखना होता है एज ए साइट इंजीनियर। होता क्या, देखो कोई भी कंस्ट्रक्शन चलती है, जब मल्टी स्टोरी बिल्डिंग्स बनती हैं तो उसमें क्या होता है, पंप यूज़ किया जाता है कंक्रीट को अपनी प्लेस तक पहुंचाने में। अगर स्लैब होगी, कॉलम हो गया, बीम हो गया, तो इतना कंक्रीट तो ऐसे ईजिली पॉसिबल नहीं है जो नीचे मशीन्स रहती हैं छोटी छोटी भेजने में, तो पंपिंग किया जाता है। लेकिन उसमें एक दिक्कत आती है, क्या होता है कि मतलब पाइप में माल फंसने की बहुत ज़्यादा दिक्कत रहती है और जब माल निकलेगा तो उसमें सेग्रीगेशन और ब्लीडिंग हो सकती है। ऐसा नहीं है कि आप पानी डाल दो माल में तो वो तो पहुंच जाएगा एकदम से ऊपर, लेकिन उसमें सेग्रीगेट और ब्लीडिंग की काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती है। पंपेबल चीज़ क्या है, इस जो भी कंक्रीट बनता है हमारा एग्रीगेट, सैंड, सीमेंट, वाटर, तो उसमें मेनली वाटर जो है वो एक पंपेबल चीज़ है, बाकी तो कुछ पंपेबल नहीं है। तो वो कोशिश होती है कि माल वहाँ पाइप में फंस जाता है, तो उसको सही करने के लिए हम क्या करते हैं, सीमेंट की रेशियो जो होती है वो इंक्रीज़ दस परसेंट पंपेबल माल में हमारी सीमेंट की रेशियो इंक्रीज़ की जाती है कि अच्छे से कंक्रीट पंपेबल हो जाए। नेक्स्ट जो Question है वो Basic Question है, हर सिविल इंजीनियर को पता ही होना चाहिए। जो हम स्लम्प टेस्ट करते हैं उसमें तीन टाइप के जो स्लम्प्स आते हैं, उसमें हमारा एक शेयर स्लम्प आता है, शेयर कोलैप्स स्लम्प हो गया, शेयर स्लम्प हो गया, जीरो स्लम्प हो गया। तो जो शेयर स्लम्प है वो क्या है, क्यों होता है? तो सबसे पहले जो शेयर शेयर स्लम्प है वो होता है कोइजन लेस मटेरियल, मतलब कोई भी बॉन्ड नहीं बनती है। जो एग्रीगेट यूज़ करते हैं, सैंड है या सीमेंट है, उसमें बॉन्ड नहीं रहती है। जो भी मटेरियल जब हम डालेंगे उसको वो सेग्रीगेट हो जाएगा, अलग अलग हो जाता है। जहाँ क्या होता है, नीचे बैठ जाता है एग्रीगेट सैंड वगैरह, पानी ऊपर तैरने लग पड़ता है। तो एक बेकार मटेरियल जिसको हम बोल सकते हैं वो है। वर्केबिलिटी इसकी ज़्यादा होती है, लेकिन ये मटेरियल जब हम यूज़ करेंगे तो उसकी क्या होगी, स्ट्रेंथ भी कम होगी और कंक्रीट की लाइफ की, स्ट्रक्चर की लाइफ ख़त्म हो जाती है। तो शेयर स्लम्प वो हो गया हमारा, जिसमें क्या होता है, जो भी मटेरियल होगा वो कोइजन लेस होगा, उसमें एक बॉन्ड नहीं होगी मटेरियल में, बाइंडिंग। इसमें एक मेन कारण वो रहता है, दो चीज़ें रहती है जो शेयर स्लम्प बनता है। एक तो हो गया जब हम सीमेंट की रेशो कम करते हैं या पानी की रेशो ज़्यादा कर देते हैं, बेसिकली शेयर स्लम्प तभी देखने को मिलता है। तो एक अगला Question पूछा गया है कि why is concrete weak in tension. क्या चीज़ है कि जो कंक्रीट होता है वो टेंशन में वीक होता है। हम सबको पता है कि जो कंक्रीट है वो मेनली क्या है, कंप्रेशन, एक चीज़ कंप्रेशन में स्ट्रॉन्ग होता है और टेंशन में वीक होता है। तो इसको अगर मैं सिंपल भाषा में समझाऊं, देखो क्या होता है, जो एग्रीगेट है मेन वर्क वही करता है कंक्रीट में। अगर उस पर लोड डालेंगे हम तो एक दूसरे से वो स्टिक होता है, एक मतलब बॉन्ड बनी होती है, तो वो क्या है, ट्रांसफ़र करते जाता है लोड। जब उसको हम टॉर्जन मतलब एक टेंशन में जाएंगे, टेंशन में उसको खींचेंगे, मतलब जब कंप्रेशन होगा तो हम दबाव डालेंगे तो वो तो ट्रांसफ़र हो जाएगा इसलिए, लेकिन जब हम टेंशन में उसको खिंचाव पड़ेगा उस पर, तो जो उसको मेन मटेरियल जो उसको बाइंड करके रखता है वो छोड़ देगा, तो इससे क्या होगा, वो वीक हो जाएगा। मतलब एग्रीगेट जो मेन जो कंक्रीट का था जिसने उसको स्ट्रॉन्ग बना के रखा था, उसी में अगर बॉन्ड नहीं रहेगी तो वो एक फेलियर की तरफ चला जाता है। तो इसीलिए मेनली क्या होता है, जो कंक्रीट होता है हमारा वो टेंशन में वीक होता है, इसलिए हम उसमें रीइंफोर्समेंट प्रोवाइड करते हैं कि वो टेंशन में भी वैसा ही लोड बेयर कर पाए। What is grouting, ये मेन Question है, इंपॉर्टेंट Question है। ग्राउटिंग क्या है, एक प्रोसेस है। देखो जब कंक्रीट में क्रैक्स आते हैं या ऐसे वॉइड्स बन जाते हैं तो उसमें एक फिलअप करने के लिए एक श्रिंकेज फ्री मटेरियल जो फिलअप करते हैं हम, वो उसे हम प्रोसेस को ग्राउटिंग बोलते हैं। एक मटेरियल आता है, काफ़ी कंपनीज प्रोवाइड करती हैं, डॉक्टर फिक्सिड हो गया, सिक्का हो गया, तो उनका जो सीमेंट की तरह ही एक जी पी टू हो गया या काफ़ी मटेरियल होते हैं जिनको हम लिक्विड फॉर्म में एक इंसर्ट करते हैं क्रैक्स में, जहाँ यहाँ वॉइड्स होते हैं तो वो वॉइड्स फिल हो जाते हैं उससे। नेक्स्ट जो एक इंपॉर्टेंट Question नहीं है, ये Basic आपके लिए है कि बेसमेंट पैटर्न क्या होता है। मतलब डिफरेंट टाइप का आप बिल्डिंग देखते हो, basement pattern, crawl space pattern या स्लैब। बेसमेंट पैटर्न हो गया कि इसमें क्या किया जाता है, पहले हम क्या करते हैं बेसमेंट को तैयार कर लेते हैं, उसके बाद होल स्टोरी जो हमारी बेसमेंट पे ही रहती है। क्रॉल स्पेस पैटर्न क्या हो गया, जिसमें क्या होती है फाउंडेशन ग्राउंड लेवल से ऊंचा ऊंचा हमारा फाउंडेशन आ जाती है, उसके ऊपर हमारी बिल्डिंग रहती है। स्लैब का तो Basic है जो आपको सबको पता ही है। नेक्स्ट जो है वो है which is the tallest man made structure in the world. कौन सा है वो आप सबको पता ही है, कौन सा है वो, बुर्ज खलीफा, जो सबसे टॉलेस्ट बिल्डिंग है मतलब वो है बुर्ज खलीफा जो दुबई में है। दोस्तों डेली इससे भी अच्छी वीडियोस आपको मिलेंगी जिसमें हम Interview Question की बात करेंगे, जॉब्स के लिंक के बारे में बात करेंगे। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना और ऐसी वीडियोस आपको डेली मिलेंगी। Thank you guys.